Hello dear students, M S Chauhan video solution series में आज हम लेवल वन की क्वेश्चन 38 टू 46 डिस्कस करेंगे। Let's start by question 38। 38 में हमारे पास क्या दिया गया है, यहाँ पर एक फिनोल डेरिवेटिव है और बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड के साथ में रिएक्शन हो रही है। तो यहाँ पर कौन सी रिएक्शन होगी, इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। अब हमारे पास जो ये ओ एच माइनस है ये क्या प्रोवाइड करा रहा है, ये अपने पास बेसिक मीडियम प्रोवाइड करा रहा है। तो बेसिक मीडियम में हमारे पास यहाँ पर जो फिनॉल डेरिवेटिव है वो फिनॉल डेरिवेटिव अपना क्या ले जाएगा, H plus रिमूव कर देगा और यहाँ पर क्या बन जाएगा, O minus. अब ये जो है ये है इलेक्ट्रोफाइल। इलेक्ट्रोफाइल अपने पास इस बेंजीन रिंग पर अटैच होना चाहता है। इस बेंजीन रिंग पर अटैच किस ग्रुप के बेसिस पे होगा, जो स्ट्रॉन्ग ई आर जी ग्रुप होगा। और यदि आप प्लस एम पावर देखें तो किसका ज़्यादा होगा, ओ माइनस का ज़्यादा होगा देन ओ सी एस थ्री। ठीक है, तो कमिंग इलेक्ट्रोफाइल जो होगा वो ओ माइनस के बेसिस पे होगा और ये कमिंग इलेक्ट्रोफाइल डायरेक्शन डिसाइड होगी, डिसाइड डायरेक्शन। ठीक है, इसके बेसिस पे कौन से पोजीशन पे जाएगा, ऑर्थो पैरा डायरेक्शन पे जाएगा। और हमारे पास पैरा पोजीशन ब्लॉक्ड है तो ये इलेक्ट्रोफाइल कहाँ पे चला जाएगा, ऑर्थो पोजीशन पे। अब हमारे पास इस एरोमेटिक सॉल्ट का इलेक्ट्रोफाइल भी आप देखेंगे तो अटैच किस तरह से होगा, ये हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल इस तरह से है। इसके आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इस तरह से बना सकते हैं कि हमारे पास ये ऐसा बन जाए N double bond N positive. ठीक, इसका अटैक आप किस पे कराएंगे, इसका अटैक आप इसमें जहां पर OH और OCH3 इसके ऑर्थो पोजीशन पे अटैक कराएंगे और हमारे पास फाइनल प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, फाइनल प्रोडक्ट हमारे पास इस तरह से बन जाएगा, OH OCH3, यहाँ पर N डबल बॉन्ड N और यहाँ पर ये बेंजीन रिंग PH से अटैच हो गई। कौन से ऑप्शन में ऐसा मैच हो रहा है, ऐसा ऑप्शन ए मैच हो रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है 39। 39 में भी हमारे पास देखिए बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड के साथ में रिएक्शन हो रही है, ये इलेक्ट्रोफाइल है बट यहाँ पर बेसिक मीडियम दिया हुआ है, तो बेसिक मीडियम में एसिडिक एच निकल जाएगा और O minus बन जाएगा। तो प्लस एम पावर अपन देखें तो किसकी ज़्यादा होगी, O minus की ज़्यादा होगी, किससे, NH2 से। तो कमिंग इलेक्ट्रोफाइल की डायरेक्शन कौन डिसाइड करेगा, O minus, यानी OH के ऑर्थो पैरा पे अटैच होगा, पैरा पोजीशन ब्लॉक्ड है तो ये N2 plus कहाँ पे अटैक करेगा, यहाँ पर पैरा पोजीशन पे अटैक कर देगा। तो हमारे पास फाइनल प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, यहाँ पर भी, यहाँ पर हमारे पास OH और ये N double bond N PH, यहाँ पर NH2 हो जाता। अब यदि यहाँ पर एसिडिक मीडियम होता तब ये बात नहीं होती, तब हमारे पास NH2 के ऑर्थो पैरा पे अपन इलेक्ट्रोफाइल को अटैच करते, वो अपन कमिंग क्वेश्चंस में डिस्कस करेंगे।
नेक्स्ट है फोर्टी। फोर्टी में देखिए यहाँ पे N N O two with H C L के साथ रिएक्शन हो रही है एनिलीन की। इससे हमारे पास क्या बनता है, नाइट्रस एसिड का फॉर्मेशन होता है। तो नाइट्रस एसिड के साथ में इसकी रिएक्शन हो जाएगी तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, बेंजीन डाइएजोनियम सॉल्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो ये बन जाएगा N two plus C L minus, benzene diazonium chloride बन गया। इसकी रिएक्शन करा रहे हो आप किसके साथ, फिनॉल डेरिवेटिव के साथ में करा रहे हो, यानी O H C S three के साथ, और माइल्ड बेसिक मीडियम यहाँ पर दिया हुआ है। माइल्ड बेसिक मीडियम के साथ में रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये एच प्लस लेके जाएगा ओ माइनस। तो प्लस एम पावर अपन देखें तो कौन सा स्ट्रॉन्ग ई आर जी ग्रुप है, O minus strong E R G group है। तो कमिंग इलेक्ट्रोफाइल की डायरेक्शन अपन इसी ओ माइनस के बेसिस पे डिसाइड करेंगे। तो किस कमिंग इलेक्ट्रोफाइल पे क्या होगा, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होगा। तो ये ऑर्थो पोजीशन पे इलेक्ट्रोफाइल आके अटैच हो जाएगा और फाइनली प्रोडक्ट क्या बनेगा, फाइनली हमारे पास प्रोडक्ट यहाँ पर ओ एच लगा हुआ है, इसके साथ सी एस थ्री और इसके ऑर्थो पोजीशन पर ये एन डबल बॉन्ड एन और पी एच ग्रुप जुड़ जाएगा, जो कौन से ऑप्शन से मैच कर रहा है, यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि हमारे पास कभी भी बेंजीन पर यदि दो ई आर जी ग्रुप जुड़े हुए हैं, ई आर जी वन और ई आर जी टू, तो जिस इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप की स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी वही हमारे पास कमिंग इलेक्ट्रोफाइल की डायरेक्शन को डिसाइड करता है, decides direction of coming electrophile. ठीक है, तो ये ऑर्थोपेरा पे डिसाइड करेगा, बट पैरा पोजीशन ब्लॉक्ड है तो ऑर्थो पोजीशन पे आके इलेक्ट्रोफाइल अटैच हो जाएगा। नेक्स्ट है फोर्टी वन। फोर्टी वन में क्या पूछा गया, in which of the reaction formation of diazonium salt takes place. तो हमारे पास केवल एरोमेटिक्स एमाइंस ही डाइएजोनियम सॉल्ट बना सकती है, क्योंकि यदि आप प्राइमरी एमाइन एलिफेटिक ले लें तो N N O two with H C L के साथ में जब रिएक्शन कराएंगे तो हमारे पास क्या बनता है, आर एन टू प्लस बनता है, विच इज़ हाईली अनस्टेबल. तो यहाँ पे एन टू लीव करके कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होता है और उस कार्बोकैटायन पे एच टू ओ का अटैक कराकर आप आर ओ एच का फॉर्मेशन कर लेते हैं। बट यदि एरोमेटिक एमाइन अपन ले लेते हैं तो एरोमेटिक एमाइन में नाइट्रस एसिड जो कि अपने पास N N O two with H C L की रिएक्शन कराने से अपने पास मिल जाता है, तो क्या बन जाएगा, यहाँ पर हमारे पास इस तरह से एरोमेटिक सॉल्ट का फॉर्मेशन होगा सी एल माइनस। तो यहाँ पर एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन की वजह से, due to extended conjugation it is stable, extended conjugation stable at zero to five degree centigrade temperature.
तो यहाँ पर ये रिएक्शन कौन दे सकता है? ओनली प्राइमरी एमाइन। तो बेंजीन डाइएजोनियम सॉल्ट का फॉर्मेशन भी प्राइमरी एमाइन ही शो कर सकता है। तो प्राइमरी एमाइन केवल यहाँ पर है, ये सेकेंडरी एमाइन है, यहाँ पर टर्सरी एमाइन है और ये भी सेकेंडरी एमाइन है। तो कौन सी रिएक्शन में डाइएजोनियम सॉल्ट का फॉर्मेशन होगा? ऑप्शन ए में होगा। ठीक है, नेक्स्ट है 42, benzene diazonium chloride can couple in the presence of acid with. तो हमारे पास कपलिंग रिएक्शन देखें बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड की फिनॉल और एनिलीन के साथ में। तो हमारे पास फिनॉल के साथ में जब रिएक्शन होती है तो यहाँ पर बेसिक मीडियम अपन लेते हैं और एनिलीन के साथ में रिएक्शन होती है तब एसिडिक मीडियम लेते हैं। ठीक है, बेसिक मीडियम में हमारे पास जो OH है उससे H remove होकर नेगेटिव चार्ज यहाँ बनेगा, जिससे प्लस एम पावर बढ़ जाएगी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बेंजीन में बढ़ेगी तो इलेक्ट्रोफाइल का अटैक करने की टेंडेंसी भी फास्टर होगी। तो सिमिलरली यहाँ पर अपन ने देखना है तो यहाँ पर हमारे पास फिनॉल डेरिवेटिव्स पर रिएक्शन नहीं होगी। ये बीटा नेप्थोल का स्ट्रक्चर यदि आप देखें तो यहाँ पर बीटा नेप्थोल कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर होता है। बेसिक मीडियम में क्या होता, फिनॉल डेरिवेटिव पे ही अटैक होता, बट यहाँ पर अपन एमाइन वाले देखेंगे तो एमाइन वाले में सबसे ज़्यादा प्लस एम पावर किसका होगा, ये टर्सरी एमाइन का सबसे ज़्यादा होगा, क्योंकि यहाँ पर दो मिथाइल ग्रुप जुड़े हुए हैं जो कि प्लस आई दे रहे हैं, नाइट्रोजन के लोन पेयर पे अपना इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा रहे हैं, जबकि OH क्या कर रहा है, OH एक माइनस आई इफेक्ट से इसकी लोन पेयर डोनेशन टेंडेंसी को डिक्रीज कर रहा है। तो प्लस एम पावर किसका ज़्यादा होगा, यदि आप देखें तो यहाँ पर एन मिथाइल का प्लस एम पावर यहाँ पर एन एच ओ एच से ज़्यादा होगा। तो यहाँ पर रिएक्शन कौन सा देगा, coupling reaction C six H five N H O H के बजाय C six H five N C S three C S three. तो ये इस तरह से रिएक्शन हो जाएगी। यहाँ पर नाइट्रोजन है और दो मिथाइल ग्रुप है, इसकी कपलिंग रिएक्शन आपने कराई तो यहाँ पर डाइएजोनियम सोल्ट है, पैरा पोजीशन पे जाके अटैच होगा, तो फाइनली प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, फाइनली हमारे पास इस तरह से एक प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा, N double bond N P H. ठीक, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट है कि हमारे पास यहाँ पर देखिए कि फिनोल डेरिवेटिव है, बेसिक मीडियम यहाँ पर दिया हुआ है, तो बेसिक मीडियम में हमारे पास देखें तो ये ई आर जी ग्रुप है और एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, यहाँ पर ए आर जी ग्रुप है। तो कमिंग इलेक्ट्रोफाइल की डायरेक्शन किसके बेसिस पे डिफाइन करेंगे, ई आर जी ग्रुप के, प्लस एम ग्रुप के बेसिस पे। तो इस वजह से ये ऑर्थो पैरा पोजीशन पे जाएगा। अब पैरा पोजीशन पे देखें तो यहाँ पे सी डब्ल्यू एच ग्रुप जुड़ा हुआ है, तो ये रिप्लेस हो सकता है by ipso substitution. Ipso substitution, ipso substitution में आप कौन कौन से ग्रुप्स को मेजरली रिप्लेस कर सकते हैं, C W H, S O three H या सिलिकॉन एम ई थ्री का होल थ्राइस। यदि ये ग्रुप पैरा पोजीशन पे जुड़े हुए हैं तो कमिंग इलेक्ट्रोफाइल से इनको रिप्लेस किया जा सकता है और हमारे पास फाइनली पैरा प्रोडक्ट ही यहाँ पर मेजर हो जाएगा और जो इलेक्ट्रोफाइल है वो पैरा पोजीशन पे अटैच हो जाएगा बाय इप्सो सब्सटीट्यूशन, इस तरह से।
ठीक है, तो ये हमारा मेजर प्रोडक्ट होगा पैरा वाला। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा यहाँ पर, यहाँ पर अपन देखें तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बट यहाँ पर सी डब्ल्यू एच की जगह कोई दूसरा ग्रुप होता है जैसे सी एस थ्री, तब ऐसा नहीं होता, तब अपन क्या करते, इलेक्ट्रोफाइल को ऑर्थो पोजीशन पर ही अटैच करते। बट पैरा पोजीशन पे यदि C W H, S O three H या एस I M E three का ग्रुप प्रेजेंट है तो अपन इप्सो सब्स्टिट्यूशन से उनको रिप्लेस कर सकते हैं कमिंग इलेक्ट्रोफाइल से। ठीक है, नेक्स्ट है 44। 44 में देखिए यहाँ पर एनिलीन है, N A N O two with H C L के साथ में रिएक्शन कराते हैं। तो सबसे पहले अपन देखते हैं ये एनिलीन की रिएक्शन करा रहे हैं N A N O two with H C L जो कि नाइट्रस एसिड बनाता है। तो नाइट्रस एसिड के साथ में जैसे ही आपने रिएक्शन कराई तो हमारे पास क्या बन जाएगा, ये बेंजीन डाइएजोनियम सॉल्ट का फॉर्मेशन होगा एन टू प्लस और सी एल माइनस, जिसकी H F plus B F three के साथ में रिएक्शन कराई। तो ये कौन सी रिएक्शन है, ये हमारे पास है बाल्ज सीमान रिएक्शन, जिसमें क्या बन जाएगा N two plus B F four minus, कि हमारे पास ये zero to five degree centigrade temperature पर स्टेबल है तो इसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाती है up to twenty five degree centigrade. जैसे आप इसको हीट करेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा, फ्लोरोबेंजीन का फॉर्मेशन हो जाएगा। और ये फ्लोरोबेंजीन का फॉर्मेशन करने के लिए बेस्ट मेथड होता है, इस रिएक्शन का नाम है बाल्ज सीमान रिएक्शन। ठीक है, तो यहाँ पर फाइनल प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, यहाँ पर फाइनल प्रोडक्ट बनेगा हमारे पास fluorobenzene, option A correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट अपन देखें कि हमारे पास एनिलीन की रिएक्शन करा रहे हो आप B R two with H O H के साथ, तो एन एच टू एक स्ट्रॉन्ग ई आर जी ग्रुप है, तो इसकी तीनों ऑर्थोपेरा पोजीशन पर ब्रोमीन इलेक्ट्रोफाइल आके अटैच हो जाएगा इसके साथ रिएक्शन से। तो हमारे पास प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, हमारे पास ये इस तरह से प्रोडक्ट बन जाएगा, एन एच टू यहाँ पर है, इसके तीनों ऑर्थोपेरा साइट्स पे बी आर आके अटैच हो गया। ठीक, इसी के बाद अपन क्या करेंगे, N N O two with H C L के साथ में आप रिएक्शन कराएंगे तो डाइएजोनियम सॉल्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा, प्राइमरी अमाइन दिया हुआ है, तो ये क्या बन जाएगा, ये प्रोडक्ट हमारे पास कुछ इस तरह से बन जाएगा, N two plus C L minus, यहाँ पर बी आर, बी आर और यहाँ पर भी बी आर, जिसकी रिएक्शन आप करा रहे हैं H F B F three के साथ, फिर हीट कर रहे हैं, तो यहाँ पर H F plus B F three Balz Schiemann reaction जैसे कि यहाँ पर आपको बताया है। तो यहाँ पर ये सबसे पहले क्या बना लेगा, ये सबसे पहले बना लेगा N two plus B F four minus B R, B R को आप रहने दीजिए। फिर आप जैसे ही आप हीट करेंगे इसको तो ये क्या बन जाएगा, N two plus B F four minus fluorobenzene में कन्वर्ट हो जाएगा। तो हमारे पास प्रोडक्ट ये बनेगा यहाँ पर फ्लोरीन और 246 पोजीशन पे बी आर ग्रुप आके अटैच हो जाएगा। तो ये क्या नाम हो जाएगा, ये हो जाएगा 246 ट्राइब्रोमोफ्लोरोबेंजीन। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट है 46। 46 में देखिए N N O two with H C L के साथ में रिएक्शन करा रहे हैं जो कि नाइट्रस एसिड बनाता है। तो हमारे पास यहाँ पर क्या बन जाएगा, यहाँ पर हमारे पास बन जाएगा बेंजीन डाइएजोनियम सॉल्ट का फॉर्मेशन होगा N two plus C L minus, जिसकी H F plus B F three के साथ में रिएक्शन कराएंगे तो बाल्ट सीमान रिएक्शन है, विद हीट करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, फ्लोरोबेंजीन का फॉर्मेशन होगा, जैसे कि अपन ने प्रीवियस क्वेश्चंस में भी डिस्कस किया है। इसके बाद आप रिएक्शन क्या करा रहे हैं, यहाँ पर N A N O two, N A plus N O two minus in presence of C U salt, तो यहाँ पर S N two A R reaction होगी, S N two reaction for aryl halide, और ये एज ए न्यूक्लियोफाइल इसको सब्सटीट्यूट कर देगा, कार्बेनाइन इंटरमीडिएट बनता है इसमें। यहाँ पर इंटरमीडिएट देखें तो हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पर फ्लोरीन और यहाँ पर एन ओ टू, ये नेगेटिव चार्ज है। फिर यहाँ पर आप फ्लोरीन को लीव आउट कर देंगे तो हमारे पास प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, हमारे पास यहाँ पर प्रोडक्ट कुछ इस तरह से बन जाएगा, ये एन ओ टू ग्रुप अटैच हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा प्रोडक्ट क्या है, ये वाई है। इसके साथ आप क्या करेंगे, टिन विद एच सी एल के साथ में इस नाइट्रोबेंजीन का रिडक्शन करेंगे तो प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, ये प्रोडक्ट बन जाएगा हमारे पास फाइनल एनिलीन C six H five N H two, जो कौन से ऑप्शन में दिया हुआ है, ये ऑप्शन बी में दिया हुआ है, तो करेक्ट आंसर हमारा बी हो जाएगा। ठीक है।